हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल फिर से। दोस्तों, जैसा कि हम माँ बाप अपने बच्चों को अपने साथ ही रखते हैं, छोटे से लेकर बड़े होने तक उनकी पढ़ाई लिखाई का सारा ध्यान खुद ही रखते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं तो वह चाहते हैं कि हम बाहर जाकर पढ़े। ऐसे ही एक परिवार रहता था, उसमें एक इकलौती लड़की थी। वह जिद करने लगी अपने पेरेंट्स से कि मैं बाहर पढ़ने जाऊँगी, तो उसके पेरेंट्स बिल्कुल भी नहीं माने। वह जिद पर अड़ी रही कि मैं जाऊँगी तो ज़रूर जाऊँगी। तो उसके बाद उसके पेरेंट्स ने कहा, ठीक है, हम तुम्हें भेजेंगे, लेकिन दो शर्त है हमारी। एक तो तुम हमें रोज़ फ़ोन करोगी, दूसरा जिस होटल में तुम रहोगी वह हम यहीं से बुक कर देंगे। तो वह यह दोनों शर्त मानकर अपने पढ़ने के लिए बाहर चली गई। जैसे वह बाहर जाती है तो अपने पापा को रोज़ फ़ोन करती और एक ऐसे फ़ोन करते करते दिन गुजर गए। एक दिन उसका फ़ोन नहीं आया। उसके मम्मी पापा बहुत घबरा गए। घबराने के बाद वह लड़की का फ़ोन ट्राई करने लगे। उसके बाद जब लड़की का फ़ोन ट्राई किया तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिला। तो उसके बाद वह उसके होटल पहुँच गए और जब वह वहाँ पहुँचे तो वह दंग रह गए, लड़की वहाँ पर थी ही नहीं। तो जब वह उन देखा कि लड़की है नहीं तो उन्होंने पुलिस कंप्लेन कराई। पुलिस कंप्लेन कराने के बाद जब पुलिस छानबीन हुई तो पता चला वह होटल बहुत ही बदनाम था। लेकिन यह बात हम लोगों को कैसे पता होगी, हम तो बाहर से आकर ठहरते होटल में और यह बात तो सिर्फ वही जान सकते जो उस शहर में रहते हैं। तो वह पुलिस की छानबीन शुरू हुई, लेकिन कुछ भी सुराग नहीं मिल पाया लड़की का। उसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया। उस होटल में लोग आना जाना करने लगे। ऐसे ही होटल में रहते रहते कई लोगों ने शिकायत की पानी में बहुत ही बदबू आ रही है और क्या कहते हैं उसमें पानी भी बहुत रुक रुक के आ रहा है। तो ऐसे मैनेजर ने, जो होटल का मैनेजर था, उसने छानबीन कराई। उसके बाद टंकी में अपने कर्मचारी को भेजा तो जब वह टंकी खोल कर देखता वह दंग रह जाता, एक लड़की की लाश तैर रही थी और उसके कपड़े भी तैर रहे थे। तो उसी वजह से पानी रुक रुक के आ रहा था और लाश की वजह से पानी में बदबू आ रही थी। जब लड़की को निकाला, वह वही लड़की थी जिसकी खोज की जा रही थी। तो जब वह उसको देखते हैं तो बहुत ही दुखी होते हैं, लेकिन पुलिस की छानबीन जारी रहती है, लेकिन उसका कोई भी सुराग नहीं मिल पाता। दोस्तों, कितनी हैरानी की बात है, इतना बड़ा हादसा हो जाता है और इसका कोई भी सुराग नहीं मिलता। और जिस टंकी तक जाना होता था वहाँ पे अलार्म लगा हुआ था, कोई भी उस टंकी पर पहुँचता था तो मैनेजर के पास अलार्म बज जाता था। लेकिन अफसोस की बात है, लड़की टंकी तक पहुँच गई और कोई भी अलार्म नहीं बजा। और ऐसे ही यह फिर केस बंद हो गया और दोस्तों, सोचने वाली बात है, इतना बड़ा हादसा हो गया और आज तक कोई भी सुराग नहीं मिला। ऐसे बहुत से केस हैं आज हमारे देश में कि आज तक जिसका कोई सुराग ही नहीं मिला। अपराधी अपराध करके चला जाता है और जिसकी बच्ची चली जाती है, उससे पूछो कि उसके दिल में क्या बीतती है और अपराधी का कोई भी सुराग नहीं मिल पाता। मेरा ये कहानी सुनाने का मकसद सिर्फ़ ये है, हम अपने बच्चों को बाहर भेजें, खासकर लड़कियों को यदि हम बाहर भेजें तो उसको अकेले बिल्कुल ना भेजें और अकेले भेजे तो यदि वह जिद करे तो उनकी जिद बिल्कुल नहीं माननी चाहिए हमें, क्योंकि बच्चे तो बच्चे ही हैं, चाहे बड़े हो गए हैं, लेकिन हमारे लिए तो बच्चे हैं, उनकी समझ हमारे जैसे नहीं होती, उनके साथ किसी को ज़रूर भेजना चाहिए। बस मेरा कहने का मकसद यही था बच्चे बहुत मुश्किल से मिलते हैं। आपको पता है इकलौती लड़की थी, अब वह उनसे पूछिए जिसकी इकलौती लड़की खो गई और अब कभी वह वापस नहीं आएगी। बस मेरा ये कहानी सुनाने का मकसद यही था, अपनी बेटियों का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखें। बस मैंने आज तक इतनी ही कहानी सुनाई। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी लेके। तब तक के लिए नमस्कार, thank you.